अस्सलाम वालेकुम। होप आप सब लोग ठीक हैं, अच्छे से हैं, खुश हैं जहाँ पे भी हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी थोड़ी थोड़ी ठीक हूँ, इसलिए मैंने आपके लिए ये क्लास लाई है जो कि है मोस्ट रिक्वेस्टेड क्लास। बेसिकली ये एक डिज़ाइन है सर्कल्स का, आप इसको डिज़ाइन में कैसे यूज़ करेंगे आप लोगों ने मुझसे पूछा था, तो इसलिए मैंने इस वाली क्लास को आपके साथ शेयर किया है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा मैंने इसको कैसे किया है। और प्लीज़ जो मैं बोल रही हूँ उसको भी सुनिए, क्योंकि जब तक आप नहीं सुनेंगे कि मैं क्या बोल रही हूँ करने को, तो आपको समझ में कैसे आएगा। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने मुझे मेरा ही वीडियो शेयर किया था, यही वाला जो मैंने प्रीवियस वाले वीडियोस में ये शेयर किया हुआ है। तो आप लोगों ने बोला है कि आपको बनाने में डिफ़िकल्टी आ रही है। एज़ अ बिगनर हो सकता है डिफ़िकल्टी आ रही हो, उसके बहुत सारे रीज़न्स हैं। तो अगर आपको इसको बनाने में डिफ़िकल्टी आ रही है तो आपको ध्यान रखना है सबसे पहले कि आपका जो तिल्ला है, जो आपके नेक से कनेक्टेड है, वो ज़्यादा टाइट तो नहीं है, वो ज़्यादा लूज़ तो नहीं है। ना आपको आपका तिल्ला ज़्यादा टाइट रखना है और ना ही ज़्यादा लूज़ रखना है। सबसे पहला ये एक रीज़न हो सकता है जो टिक्स है उसको बनाने में। सेकंड रीज़न है आपका तिल्ला जो है वो एक दूसरे के ऊपर आ रहा है, तो मर्ज हो रहा है एक दूसरे के साथ में, तो उतना ज़्यादा आपको मर्ज नहीं करना है। मर्ज होना चाहिए, यानी कि मिला हुआ होना चाहिए, हमारा नीचे का फैब्रिक नहीं दिखना चाहिए जब हम सर्कल बना रहे हैं, जब हम राउंड्स में हमारा तिल्ला ले रहे हैं। लेकिन अगर आपको ज़्यादा तिल्ला जो आपका है वो ज़्यादा मर्ज हो रहा है, उसका रीज़न ये है कि आप आपकी निडल पे ध्यान दीजिए कि आप सुई कहाँ पे निकाल रहे हैं। आपको सुई आपके जो आपने प्रीवियस वाला राउंड लिया है उसी तिल्ला के नज़दीक निकालनी है। अगर आप ज़्यादा दूर निकालेंगे तो ऑब्वियसली वो स्टिच वहीं पे आएगी। जब स्टिच दूर आएगी तो आपका जो सर्कल है वो सही से नहीं बनेगा। तो आप इसका भी ध्यान रखिए। जैसे मैं कर रही हूँ आपको बिल्कुल इसी तरह से करते हुए जाना है। ना आपको तिल्ला ज़्यादा टाइट रखना है और ना ही ज़्यादा लूज़ रखना है। प्लस आपको निडल जो आप डाल रहे हैं आपको उसकी स्टिचेस का भी ध्यान रखना है। और हमारा जो सर्कल है ये तभी बहुत ज़्यादा सुंदर बनता है जब आप इसकी स्टिचेस सही से कर रहे हैं। अगर आप स्टिच सही से नहीं करेंगे तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। इसको आप एज अ बिगिनर डिज़ाइन भी ले सकते हैं, यानी कि अगर आपके पास फेरन है, फ्रॉक है, शॉल है, तो आप इसको डिज़ाइन के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि है ऐसा होता है बहुत सारी जगहों पे करते हैं। कभी-कभी कोई बोलता है कि हमें थोड़ा सा चाहिए, तो आप इस थोड़े से में इतना कर सकते हैं, इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी।
आपको नीचे एक जाली लेनी है, ऊपर एक जाली लेनी है, जिसको हम वीएल बोलते हैं। लेकिन वीएल के अंदर हम चिमटे भरते हैं, तो आपको चिमटों की जगह यही सर्कल्स यानी कि टिक्स भरनी है। लेकिन आपको जो गैप है उसको कितना रखना है वो आपको खुद देखना है कि आपको जो सर्कल्स है वो कितने बड़े चाहिए, यानी कि कितने राउंड्स चाहिए आपको उसके। आप इस तरह से कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे डिज़ाइन में करके दिखाया है क्योंकि आप लोगों ने ही रिक्वेस्ट की थी कि आपको डिज़ाइन पे करके दिखाऊं कि ये कैसा बनता है और हम डिज़ाइन में इसको कैसे कनेक्ट करके लेके जा सकते हैं। बहुत इजी है ये, बहुत सिंपल है। अगर एक बार आपको समझ में आया तो आप इजीली इसको कर सकते हैं। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि जो हमारी बिगनर्स की क्लासेस हैं, आपको इन क्लासेस की प्रैक्टिस जो है वो बहुत ज़्यादा करनी है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, अगर आप, आप जो भी मैं क्लासेस में शेयर कर रही हूँ, चाहे वो एलिमेंट हो, चाहे वो लीफ हो, चाहे वो ट्रायंगल हो, जो भी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, अगर आप उसको अच्छे से प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो जब आप डिज़ाइन बनाएंगे आपको इसको डिज़ाइन में बनाने में डिफ़िकल्टी आएगी। तो प्लीज़ पेशेंस रखिए, एज अ बिगनर थोड़ा सा पेशेंस रखिए, क्योंकि आगे चल के आपको यही काम करना है, ये काम कहीं भागा नहीं जा रहा है। अगर आप पेशेंस के साथ प्रैक्टिस करेंगे दो दिन तीन दिन एक एक क्लास की, तो ईज़िली आप इसको अच्छे से कर पाएंगे, क्योंकि जितने अच्छे से आप हर चीज़ को हाईलाइट करके बनाएंगे उतना ही अच्छा आपके लिए होगा। आप ऐसा नहीं कीजिएगा कि आप जाली के अंदर से जो कॉपर का तिल्ला है वो भरें। मेरा डिज़ाइन है ये, मैं डिज़ाइन पे काम कर रही हूँ, तो इसलिए मैंने इसमें डिफरेंट कलर का जो तिल्ला है वो लिया है। आप जिस तिल्ला के साथ काम कर रहे हैं आप उसी तिल्ला के साथ आपका जो काम है वो कर सकते हैं। अगर आप किसी फेरन पे भी भरना चाहें, नीचे जाली ऊपर जाली, अंदर से ये सर्कल्स, आप चाहें तो ऊपर से उस जाली के ऊपर दुबरग डाल सकते हैं। स्याबरग नहीं डालिएगा because वो जो है लाइन प्लेन है, स्ट्रेट है, तो अगर आप चाहें तो आप उसमें दुबरग डाल सकते हैं। चाहे जो मिली हुई दुबरग हमने सीखी है वो डाल सकते हैं, जो सेपरेट है वो भी डाल सकते हैं। टिक्स बहुत इजी है, बहुत सिंपल है, बस ध्यान रखना है, स्टिचेस का ध्यान रखना है, आपके जो नेक से कनेक्टेड तिल्ला थ्रेड है उसका ध्यान रखना है। आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा है कि मैम हमें सही से बताइए तिल्ला जोड़ना कैसे है, काटना कहाँ पे है। तो कहाँ पे काटना है वो मुझे नहीं पता है, क्योंकि जहाँ पे आपका तिल्ला जो है, आपका डिज़ाइन जो है, जो वहाँ पे ख़त्म होगा वहीं पे आपको तिल्ला काटना है। अब मुझे थोड़ी पता है कि आपका डिज़ाइन कहाँ पे ख़त्म हो रहा है और आपको कहाँ पे काटना है। डिज़ाइन के अकॉर्डिंग है, आपको जितना काम करना है वहाँ तक काम करके लास्ट में एंड में आपको तिल्ला काटना है। जैसे आपने तिल्ला जोड़ा था सेम प्रोसेस वही है तिल्ला काटने का भी। तिल्ला जोड़ते वक्त भी नीचे से स्टिचेस देनी है और तिल्ला को नीचे की तरफ लेते हुए जाना है। तिल्ला काटते टाइम भी सेम टू सेम ही है। तो वो मैंने मेरी इंट्रोडक्शन वाली क्लास में शेयर किया हुआ है। अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी, आप डायरेक्टली उठा के बीच में से कोई क्लास देख रहे हैं तो आपके लिए डिफ़िकल्टी हो सकती है। तो प्लीज़ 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 स्टार्टिंग से क्लासेस देखिए, तभी आपको पता चलेगा कि मैंने क्या कहा था प्रीवियस वाली क्लास में। इसीलिए मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ वीडियो की स्टार्टिंग में ही कि जो क्लास है उसको पूरा देखिए और स्टार्टिंग से ही देखिए। डे वन की जो क्लास है उससे पहले इंट्रोडक्शन की क्लास है, तो वो सारी क्लासेस आप देखा करिए, तभी आपकी जो डिफ़िकल्टीज़ आ रही हैं वो दूर हो जाएंगी। अगर आप बीच में उठा के कोई क्लास देख रहे हैं तो ऑब्वियसली जो आपके डाउट्स है वो और ज़्यादा बढ़ेंगे, आपका कन्फ्यूजन क्लियर नहीं होगा। मेरी चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और बताइए मुझे कि आपको मेरी क्लासेस से कितनी हेल्प मिल रही है। आपका कोई कन्फ्यूजन है वो भी लिखिए, नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करने की कोशिश करूँगी। और मेरी क्लासेस से आपको कितनी हेल्प मिल रही है वो भी बताइए। और अगर आप आपका काम मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं जो कि बिगनर्स हैं, तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं, आप मुझे मेरे फेसबुक पे भी मैसेज कर सकते हैं। और तीनों जगहों की प्रोफाइल पिक्चर सेम है और फेसबुक की प्रोफाइल मैंने इंस्टाग्राम और यूट्यूब की प्रोफाइल जैसी ही लगाई है, सेम टू सेम, इसलिए कि काफ़ी सारे लोगों को मेरा फेसबुक नहीं मिल रहा था। तो प्लीज़ अब मैंने वो किया है, चेंज किया है, मैंने खुद की ही प्रोफाइल वहाँ पे लगाई है जो कि इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे सेम टू सेम है। आप चेक कर सकते हैं, जो जिस प्लेटफॉर्म पे है वो वहाँ पे अपना काम मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा सी भी हेल्पफुल लग रही हैं तो प्लीज़ कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए और बताइए मुझे कि आपको कितनी हेल्प मिल रही है। कोई कन्फ्यूजन है तो वो भी बताइए। इसी तरह से करते हुए आपको पूरा जाना है, विथ ज़्यादा नहीं रखनी है दोनों जालियों के बीच में। बहुत इजी है, बहुत सिंपल है। होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे। अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, जितना हो सके उतनी ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि सारा काम प्रैक्टिस का ही है। और जो डिज़ाइन मैं बना रही हूँ अभी, आप में से काफ़ी सारे लोगों ने मुझसे कहा है कि मैम इसका वीडियो शेयर कीजिए, तो इसका मैंने शूट नहीं किया है, लेकिन एक दिन में ये कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद मैं इसका एक शॉर्ट वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी ताकि आप लोग भी देखें मैंने कैसे किया है इसको। और इतने बड़े डिज़ाइन आप भी इजीली कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। प्रैक्टिस अच्छे से करेंगे तो इससे भी बड़ा डिज़ाइन आप इजीली कर सकते हैं। तो प्लीज़ मुझे अपनी स्पेशल वाली प्रेयर्स में याद रखिएगा, क्योंकि मैं बीमार हूँ। मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ब्लेस्ड एंड अल्लाह हाफ़िज़।